तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं baljeet parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। मुझे खुद बहुत बार हैरानी होती है कि एक शख्स के बारे में आप कितना बोल सकते हो, एक इंसिडेंट के कितने पहलू हो सकते हैं, कितनी कंट्रोवर्सीज हो सकती हैं। मैं जब भी manya surve का एपिसोड करता हूं तो उसमें करने के बाद चंद घंटों में लोगों का फीडबैक आना शुरू हो जाता है और कई लोग ऐसे होते हैं जिनकी बात को नकारा नहीं जा सकता। मसलन अगर आपको कोई आदमी ये कहे कि भाई साहब परमार साहब, आपने जो कल के किस्से में ये बात कही थी वो ऐसे नहीं ऐसे थी, और मैं उस शख्स से पूछूं कि आप ये बात कैसे कह सकते हो, तो उसका जवाब मिले कि मैं उस वारदात में शामिल था, मैं इस पूरे कांड का चश्मदीद गवाह हूँ, मुझे पुलिस ने अरेस्ट भी किया था, मैंने उसमें सज़ा भी भुगती और मैंने वो पूरा नज़ारा अपनी आंखों से देखा है, इसलिए मैं कह सकता हूँ कि आपकी कुछ बातों में कमी है। वो इसलिए है कि पुलिस का जो वर्शन होता है वो हकीकत से बहुत दूर होता है। पुलिस कई बार ऐसे केसेस बना लेती है, डोजियर बना लेती है, एक क्रिमिनल को बड़ा क्रिमिनल साबित करने के लिए कुछ ऐसे केस भी उसके रिकॉर्ड में जोड़ दिए जाते हैं जिनमें वो शामिल नहीं होता। या एक आदमी को आपने एलिमिनेट करने की ठान ली है, अगर आप ये नहीं बताओगे कि वो बहुत बड़ा शातिर, खूंखार, ख़तरनाक क्रिमिनल था, किलर था, तो उसको मारना कहीं ना कहीं लोगों को जायज़ नहीं लगता, वो सुर्खियां नहीं बनता, उसके लिए मेडल नहीं मिलते। ये बेसिकली कहीं ना कहीं एक मेडल गेम भी है। तो उस शख्स ने जो कल मुझे बताया कि जिस केस में वो गवाह था वो केस कोई और नहीं, वो केस था जिस दिन दाऊद इब्राहिम के बड़े भाई साबिर का कत्ल होता है। और वो शख्स, मैंने उसको मना रहा हूँ कि वो अपनी पूरी बात मेरे साथ रिकॉर्ड कर ले और उसको मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। कोई आधा पचधा तो वो शख्स मान, मैं उसको जानता हूँ पैंतीस चालीस साल से, पुराने, बहुत पुराना मिलके काम भी किया है। उस आदमी के बारे में उसकी ज़िंदगी में काफ़ी कुछ मैंने देखा है। काफ़ी साल जेल में रहने के बाद बाहर आया, फिर एक दूसरे केस में जेल में चला गया। पठान गैंग का वो एक सक्रिय मेंबर था।
समद खान का, अमीर ज़ादा का, आलमज़ेब का, सबका बचपन का दोस्त था। इनके साथ उसने सबके साथ मिलके काम किए और उस शख्स का कहना है कि जिस दिन साबिर का मर्डर हुआ उस दिन manya surve उसमें शामिल नहीं था। ये कहानी पुलिस ने बाद में बनाई manya surve को बहुत बड़ा क्रिमिनल साबित करने की, उसके नाम के साथ एक बड़े बड़े कांड जोड़ने की, ताकि जब उसको ख़त्म किया गया तो उनकी जो उपलब्धि है, प्राप्ति है, वो बहुत बड़ी गिनी जाए। और उस शख्स ने मुझे पूरी कहानी सुनाई कि कैसे कैसे ये छः लोग एक गाड़ी में किसी एक इलाके में घूम रहे थे, वहाँ पे उन्होंने साबिर को देखा और कैसे उसका पीछा करते करते वो कहानी, मैं चाहता हूँ कि वो शख्स मान जाए। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। कल भी मेरी काफ़ी डिटेल में बात हुई, आज सुबह फिर उससे मैंने बात किया, शायद दो चार दिन में वो अपनी पूरी आई विटनेस अकाउंट उस केस का बताने के लिए राज़ी हो जाएगा। अगर वो रिकॉर्ड नहीं भी करवाएगा तो मुझे उसने पूरी कहानी सुना दी है। मैं अपने तरीके से वो कहानी आपके साथ शेयर करूंगा जो आज तक आपने नहीं सुनी। तो ये खुलासा के लिए आपको थोड़े दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। तो अब कहानी देखिए कि अगर आ, manya surve साबिर को मारने में इन्वॉल्व नहीं था तो फिर उसको उसका इतना बड़ा इनकाउंटर, मुंबई के इतिहास का, क्राइम की दुनिया का सबसे पहला इनकाउंटर, जिसमें बड़े बड़े अठारह ऑफिसर लिए गए, इतनी बड़ी प्लानिंग की गई, इतनी निगाह रखी गई, इतनी वाच रखी गई, तो उसके साथ जुड़ी बहुत सी बातें नकारा हो जाती हैं। अगर इस शख्स की माने जो कहता है कि मैं उस समय उस टीम में शामिल था, उन छः लोगों में से एक था जिन्होंने साबिर को मारा उस रात को। बहुत इंटरेस्टिंग किस्सा है जो उसने मुझे सुनाया। मुझे कल आधी रात तक नींद नहीं आई वो सब किस्सा सोचते सोचते, याद करते करते मैं सारी टोपोग्राफी देख रहा था जो उसने एरियाज में बयान किया, हम कहाँ कहाँ गए, क्या क्या किया। खैर वो किस्सा मैं आपको दो चार दिन में रिकॉर्ड करके सुनाऊंगा उस शख्स की आवाज़ में, ताकि आपको ये नहीं लगे कि वो शख्स कोई नकली किस्म का आदमी है जो बात बढ़ा चढ़ा के कर रहा है। और उसके बाद मैंने पठान गैंग के कुछ उन लोगों से बात की जो अभी ज़िंदा है और उस समय सक्रिय थे। उनमें से भी सब ने, एक एक ने, मैंने छः सात लोगों से बात किया, सब ने इस बात से इनकार किया कि साबिर को मारने का काम सिर्फ पठान लोगों ने ही किया है, उसमें manya surve जो और कोई बाहर का आदमी इन्वॉल्व नहीं था। उनका ये भी कहना है कि उन्हें किसी बाहर के आदमी की मदद लेने की कोई ज़रूरत नहीं थी।
साबिर को मारने का भी कोई इरादा नहीं था। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा दो चार दिन। आ, मैं थोड़ी थोड़ी क्यों सुना रहा हूँ मुझे पता नहीं, क्योंकि इतना इतनी आ, बहुत बड़ी सच्चाई छुपी हुई है इस कहानी में। उस कहानी से जहाँ से अंडरवर्ल्ड के अंडरवर्ल्ड की जो आपस में गैंगवार होती है उसकी शुरुआत होती है, और जो पहला इंसिडेंट होता है वो हमेशा ही बहुत दिलचस्प और कंट्रोवर्सी से भरा होता है। खैर, तो अगर उस केस में, साबिर के केस में मनिया इन्वॉल्व नहीं था, जो बात शायद आज मुझे कमेंट्स में देखने के बाद कुछ लोगों ने बताया है कि इंस्पेक्टर एसीपी इसहाक बागवान ने भी अपनी किताब में या किसी इंटरव्यू में कहा है कि manya surve उसमें इन्वॉल्व नहीं था। अगर मनिया उससे इन्वॉल्व नहीं था, इसका मतलब दाऊद की उसके साथ कोई दुश्मनी नहीं थी। तो अगर दाऊद की दुश्मनी नहीं थी तो वो पूरी कहानी जो आज तक हमें बार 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 सुनाई गई डिफरेंट किस्म के सोर्सेज से कि उसको मारने की पूरी प्लानिंग, पूरी अंदर की इंफॉर्मेशन दाऊद ने क्राइम ब्रांच को दिया था। मुझे पहले से इस थ्योरी पे शक था, लेकिन मैं थोड़ा सा इसलिए मानता था कभी कि जिस इंस्पेक्टर के पास वो जानकारी आई थी, जिसका नाम हमने कल भी लिया, उसको मेडल भी मिला, उसको अंडरवर्ल्ड के सर्कल्स में दाऊद का करीबी माना जाता था। लेकिन कई बार होता है ऐसे कि आप करीबी तो होते हो, लेकिन उस जो करीबीपन है उसको आप अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हो। अगर उस आदमी से आपको कोई अंदर की बातें मिलती हैं तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उसके बाद अगर रिश्ते आपके जो कंटैक्ट्स हैं वो लिंक्स में बदल जाते हैं तो समस्या खड़ी होती है। लेकिन जब इस बात को आगे सोचते हैं, इसको आगे बढ़ाए एज एन इन्वेस्टिगेटर, उसकी जो आप उसकी जांच पड़ताल करें तो सुई उस समय जो यशवंत भिड़े का जो बॉस था रणबीर लेखा तक जाती है, वो एसीपी था उस समय। एसीपी क्राइम बनने के पहले वो आदमी मटुंगा पुलिस स्टेशन का सीनियर था। उसके पहले वो आ, आ, उसके बाद में जब पहले आ, डोंगरी पुलिस स्टेशन का इंचार्ज भी रहा है। वो शख्स दाऊद इब्राहिम के बाप को भी जानता था, दाऊद इब्राहिम को भी जानता था, और अपने माटुंगा के दिनों में उसकी वरदा राजन से बहुत नज़दीकियाँ थी।
मैंने एक एपिसोड में आपको बताया था कि रणबीर लेखा की बेटी की शादी में वरदा राजन ने 300 से ज़्यादा black and white TV set police वालों को गिफ्ट किए थे। इतनी इनकी आपस में दोस्ती थी और उसकी वजह से ही वरदा का साम्राज्य उस समय मटुंगा में और सायन कोलीवाड़ा और धारावी में चला। और आपको ये भी मैंने तीन चार एपिसोड जो वरदा राजन पे बनाए थे उसमें बताया था कि वरदा अपने काम में किसी की मुखालफत या दखल अंदाजी बर्दाश्त नहीं करता था। बहुत क्रूअल किस्म का, क्रूड किस्म का डॉन था। आदमी मारने में गुरेज नहीं करता था और बहुत दिमाग से काम करता था। उसकी प्लानिंग, मैंने एक इंटरव्यू मेरी किसी ने की थी किसी मैगज़ीन के लिए, उसमें उन्होंने मुझे जब दाऊद इब्राहिम पे सवाल पूछा था ना, मैंने उसमें एक जवाब दिया था कि दाऊद इब्राहिम में करीम लाला का ठहराव है, पेशेंस है, जो करीम लाला में पेशेंस थी। हाजी मस्तान की चतुरता है, चालाकी है कि किस तरह अपना काम निकालना है, और vardarajan mudaliar की क्रूरता है कि जब बदला लेना है, जब एक, कोई भी एक्शन करना है तो बहुत खतरनाक तरीके से किया जाए जिससे लोगों में दहशत पैदा हो। तो दाऊद इब्राहिम जो है वो ये तीनों का मिश्रण था। तीनों के सुमेल से एक शख्स क्रिमिनल की दुनिया में आता है, वो दाऊद बन जाता है, जिसमें करीम लाला, हाजी मस्तान और वरदा राजन के गुण होते हैं। तो वो वरदा राजन की manya surve के साथ क्या दुश्मनी थी, कल के एपिसोड में जो बात सब लोगों ने बार बार मुझे कमेंट करके, फ़ोन करके सब ये कही कि सर आपने जो वरदा राजन ने गाड़ी दी थी वो इस कड़ी में सबसे इम्पोर्टेंट एलिमेंट है। अब vardarajan manya surve को क्यों मरवाएगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। उसके लिए मैंने बहुत से ऑफिसर से बात की और उनका ये भी कहना था कि ये बात, अ, हमें सबको मालूम थी, टीम मेंबर्स को, कि manya surve वहाँ पे आने वाला है और उस गाड़ी में बैठ के अपनी गर्लफ्रेंड को लेके जाएगा, और वो गाड़ी vardarajan mudaliar ने प्रोवाइड की थी। अब वरदा वो गाड़ी क्यों देगा, उसका कारण है। मैंने उस शख्स को भी ढूंढा जिसकी वो गाड़ी थी। वो शख्स आज भी ज़िंदा है, मुंबई में रह रहा है। उसको वरदा ने फ़ोन किया था कि बेटा ये गाड़ी वहाँ पे छोड़ आना, वो किसी ने दो चार दिन घूम के, घूमने के लिए चाहिए। उस शख्स से मैंने बात की, मैंने पूछा क्या तुम्हें मालूम था कि तुम्हारी गाड़ी vardarajan Manya Surve के लिए मंगवा रहा है। बोलते हैं ये ये बात का बोलते हैं मुझे ज्ञान नहीं था, लेकिन मुझे इतना मालूम है कि manya surve का एक बार वरदा के साथ तू तू मैं मैं हुई थी धारावी में, किसी पब्लिक फंक्शन में, लेकिन उसके बाद vardarajan ने आ, manya surve को मना लिया था, बेटा बेटा करके उसको फिर नज़दीक लाया था। लेकिन vardarajan जैसे मैंने कहा बहुत चालाक और शातिर किस्म का क्रिमिनल था। उसको पता था कि किस समय पे कब किसी आदमी को ठिकाने लगाना है। तो उसने वहाँ से उसके दिल में जो एक शक की सुई थी कि ये एक मनिया शख्स है जो मेरे इलाके में मुझे चैलेंज कर सकता है और किसी की हिम्मत नहीं है। तो उन दिनों में जो बाकी लोग थे बहुत छोटे थे, छोटे इन the sense उनका क्राइम में कद बहुत छोटा था। जो आदमी बाद में vardarajan के बहुत करीबी हो गए, जिनमें बड़ा रा, बड़ा राजन, छोटा राजन तो बच्चा था जब manya surve का एनकाउंटर हुआ है। तो ऐसा कोई भी बड़ा नाम नहीं था उस इलाके में जो vardarajan को चैलेंज कर सकता। जो बड़े नाम थे वो वरदा के इलाके के बाहर ऑपरेट कर रहे थे, जिनमें रमा नायक, बाबू रेशम, अरुण गवली, ये लोग दूसरे इलाकों में थे। दाऊद के साथ इसकी टेरिटरी कॉमन नहीं थी, पठान गैंग के साथ इनका कोई टेरिटरी का डिस्प्यूट नहीं था। तो एक ही शख्स था जो vardarajan की सल्तनत में पाँव पसार रहा था और वो था manya surve. आप सबको मालूम है कि मनिया का खास दोस्त, equally dangerous man Munir Sheikh, Munir Sheikh, वो धारावी का रहने वाला था। और manya surve ने जो अपनी ज़िंदगी का पहला मर्डर किया था वो उस शख्स का किया था, उसको वो उसका सरनेम भी शेख था, जो मुनीर शेख का धारावी में दुश्मन था। मुनीर शेख के वो आदमी काबू नहीं आ रहा था, तो अपने दोस्त मुनीर शेख की रक्षा करने के लिए या उसको उसका नाम बड़ा करने के लिए manya surve ने उस शेख का धारावी में मर्डर किया और उससे manya surve का नाम उस एरिया में बहुत हुआ। बहुत से लोग मनिया की तरफ खिंचे जाने लगे और इस बात का अंदेशा, डर vardarajan को ज़रूर लगा होगा। और उसको ख़त्म कैसे करना है, ओपनली आप दुश्मनी करोगे तो वो आदमी आपसे दूर हो जाएगा। तो वरदा ने उसके बाद मनिया को पैम्पर करना शुरू किया। मुझे उन जिस बात का मैंने आज तक कभी आ, आ, सोचा नहीं था कि ऐसी बातें हो सकती हैं, इसमें वर्दा का एंगल हो सकता है या कितना बड़ा एंगल हो सकता है। तो मैंने कल काफ़ी देर इस एपिसोड के बाद जो लोगों के फ़ोन आने लगे तो बहुत से लोगों ने जो वर्दा के करीब थे, जो उस समय दारू का धंधा करते थे, जो उस समय इलिसिट कंस्ट्रक्शन का धंधा करते थे, लैंड ग्रैबिंग का काम करते थे, जुए के क्लब चलाते थे, उनमें से बहुत सारे लोग आज भी ज़िंदा हैं और छोड़ छड़ा के बहुत बड़े रिस्पेक्टेबल आदमी बन के बैठे हैं। कोई आ, बहुत बड़ा शिपिंग का कारोबार कर रहा है, कोई आदमी कोरियर सर्विसेज चला रहा है, एक आदमी ने बहुत बड़ा मंदिर बना लिया है, वो उस मंदिर का ट्रस्ट बन गया, वो ट्रस्ट का चीफ ट्रस्टी है। इस तरह से अपने अपने फील्ड में सब लोग खाते पीते आदमी हैं और उनको अभी कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है कि किसी लालच से वो लोग झूठ बोलें। उनमें से दो लोगों ने मुझे बताया कल ये एपिसोड कल वाला देखने के बाद कि manya surve अक्सर वर्दा भाई को मिलने आया करता था, उसके घर पे भी और दूसरी जगहों पे भी, और इसके पहले भी कई बार वो आदमी वरदा राजन की गाड़ी, अपनी नहीं गाड़ी, गाड़ी वर्दा अरेंज करके देता था, तो उसकी गाड़ी लेके बहुत बार वो घूमने जाता था। एक एम्बेसडर गाड़ी वर्दा ने उसको दी भी थी, लेकिन ऑफिशियली नहीं, मुन्ना इसको बोला था manya surve को कि ये किसी को बताना नहीं कि मेरी गाड़ी है, वहाँ गाड़ी खड़ी है, तुम ले जाओ, हम बोल देंगे चोरी हो गई। तो अंदर खाते vardarajan was pampering Manya Surve, ताकि manya surve को ये शक नहीं हो कि वर्दा के दिल में मेरे खिलाफ कोई नाराज़गी है या कुछ है। लेकिन जो धारावी का वो शेख का मर्डर हुआ और उसके बाद तीन चार लोगों से manya surve ने माटुंगा और दादर एरिया भी काफ़ी हिस्सा उसका वर्दा के कंट्रोल में था, तो ऐसे तीन चार इंसिडेंट होने के बाद वर्दा को लगा कि now it is the time to take revenge. अब उसका आदमी क्राइम ब्रांच का एसीपी बन गया था। कुछ और लोग ऑफिसर वहाँ पे जो पुराने वर्दा के साथी थे वो क्राइम ब्रांच में थे। उन्हीं दिनों में manya surve का मस्कर ट्रांसपोर्ट वाले से झगड़ा होता है, जिसके घर में वो तेजाब फेंक के आता है, उसको इंजर्ड करता है। उसी समय में दो मर्डर और हो जाते हैं। एक बैंक की वैन लूटी जाती है, ड्यूक्स मिल का पैसा लूटा जाता है। तो एक प्रेशर ऑलरेडी manya surve के खिलाफ बन रहा था, उसका मौका उठाते हुए पर रणबीर लेखा के साथ मिलके जो प्लानिंग की जाती है उसके तहत जब manya surve को इस बात का एहसास होता है कि कहीं ना कहीं पुलिस में एक हलचल उसके ख़िलाफ़ हो रही है। और देखिए, जब आदमी को शक होता है तो किसके पास जाता है? अब पुलिस के पास तो जा नहीं सकेगा। Manya discuss this thing with Vardarajan Mudaliar. ये उन लोगों का कहना है जिन्होंने मुझे कल कल वाला एपिसोड देख के फ़ोन किए। लेकिन वरदा ने ये बात हमेशा छुपा के रखी कि उसका कभी मनिया के साथ कोई रिश्ता था। अब देखिए, जब पूरा ये कांड हुआ एनकाउंटर वाला, उसके बाद वरदा राजन ने गाड़ी भेजी थी, उसका जिक्र किसी कागज़ में नहीं है, किसी एफआईआर में नहीं है, किसी सीक्रेट रिपोर्ट में नहीं है। तो ये बात क्राइम ब्रांच के उन ऑफिसर्स ने क्यों छुपाई कि जिस गाड़ी में manya surve को वहाँ से घूमने निकलना था अपनी गर्लफ्रेंड के पास, वो गाड़ी वरदा राजन ने प्रोवाइड की थी। अगर वरदा ने प्रोवाइड की थी तो वरदा ने उसका नंबर पुलिस को क्यों दिया? इसका मतलब आपस में मिली भगत थी। एक शख्स जिसको वरदा एलिमिनेट करवाना चाहता था अपने सोर्सेज से, उसने मौके का फ़ायदा उठाते हुए जो ट्रैप लगा, जिस ट्रैप की manya surve को कानों कान खबर नहीं हुई, उसका भरोसा वरदा पे था। बहुत बार उसकी गाड़ी लेके जा चुका था। मनिया को बिल्कुल इस बात का एहसास नहीं था कि जब मैं अगली बार वरदा की गाड़ी लेके घूमने जाऊंगा तो वो मेरी इतला पुलिस को करेगा। तो ये पूरा किस्सा था जो लोगों ने सुनाया। उनमें से भी एक आदमी जो manya surve को वरदा के साथ मीटिंग्स में देख चुका था, उस आदमी को भी मैं बड़े प्यार से मना रहा हूँ कि किसी तरह वो पूरा किस्सा हमें सुनाए और वो गाड़ी भी कहाँ से आई थी, कहाँ गई, उसकी डिटेल भी शायद वो शख्स मुझे अगर बाहर गया तो आने वाले दिनों में देगा। और आखिरी बात जो मैं आपको बता दूं, जब manya surve को आठ गोलियां लगी हुई थी, उसको वहाँ से एम्बुलेंस में या पुलिस की वैन में डाल के साइन हॉस्पिटल लेके जाया रहा जाया जा रहा था, तो पीछे वैन बाकी पुलिस वाले जो एनकाउंटर में इन्वॉल्व थे वो तो अपने अपने ऑफिस चले गए। तीन चार हवलदार, एक सब इंस्पेक्टर जो एरिया का था वो वहाँ पे था। जब गोलियाँ चली, बहुत बड़ी भीड़ इकट्ठी हो गई थी वहाँ पे वडाला में, और वो भीड़ को हटा के वहाँ से बॉडी निकालना बहुत मुश्किल काम था। तभी वहाँ पे एक सीनियर इंस्पेक्टर थे मिस्टर पांडुरंग, वो पीछे भीड़ के थे, उनको अंदर जाने का मौका नहीं मिल रहा था। तो उन्होंने पीछे से पुलिस का जो एक पुलिस वाले का दिमाग होता है कि भीड़ को तितर बितर कैसे करना है, उन्होंने अचानक शाउट करना शुरू किया पांडुरंग ने कि बम बम बम, यहाँ पे बम फटने वाला है, किसी ने बम फेंक दिया है। क्राउड वहाँ से भागा बम का नाम सुन के, और उसके बाद इमीडिएटली जल्दी जल्दी manya surve को उठा के गाड़ी में रखा और वहाँ से बड़ी स्पीड से वो गाड़ी निकाली गई।
साइन हॉस्पिटल के रास्ते में जब एक कांस्टेबल पुलिस का पीछे उसकी इंजर्ड हालत में तभी manya surve ज़िंदा था। ये लोग जो वहाँ पे गवाह थे सबने बताया, पुलिस वालों ने भी माना कि जब उसको हमने उठा के गाड़ी में रखा था तो वो ज़िंदा था। और ये बात बहुत बार कही गई है कि गोलियां लगने के बाद भी manya surve पुलिस वालों को गालियां दे रहा था कि आपने मुझे धोखे से मारा है। तो थोड़ा आगे जाके रास्ते में उसको जो कांस्टेबल पीछे बैठा था उसका नाम था शिरके। तो शिरके कांस्टेबल ने देखा कि manya surve हिल रहा है और आंखें दोबारा खोलनी शुरू कर दी हैं। तो एक गोली उस रास्ते में हॉस्पिटल जाते हुए जो नाइन्थ बुलेट उसको लगी, आठ गोलियां तो वहाँ मौके पर लगी थी जो लोगों ने गिनी सुनी, नाइन्थ बुलेट जो उसकी बॉडी को लगी वो साइन हॉस्पिटल ले जाते हुए उस कांस्टेबल शिरके ने चलाई थी। ऐसी बात मुझे उस टीम के ऑफिसर्स ने बताई है जो उस ऑपरेशन में शामिल थे। तो अब आप देखिए इस किस्म की किस्से कहानियाँ आने वाले दिनों में और इसी किस्म की कहानियाँ लेके आएंगे। तब तक के लिए आप सबका शुक्रिया, धन्यवाद।